Hello guys, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. लास्ट लेक्चर के अंदर आपने पढ़ा मैग्नेटिक एनाइसोट्रोपी क्या होती है आपकी, यानी कि मैग्नेटिक एनाइसोट्रोपी या फिर आपका बोले एनाइसोट्रोपिक और नॉन एनाइसोट्रोपिक मटेरियल आपके कहाँ कहाँ पे यूज किए जाते हैं। और एनाइसोट्रोपी बनाने के लिए हम केमिकल ट्रीटमेंट जो आपकी प्रोवाइड करते हैं, जिसको हम बोलते हैं सीआरजीओ, वो आपके हिस्टेरिसिस लॉस को रिड्यूस कर देता है। तो लास्ट लेक्चर के अंदर आपने इतना पढ़ा। अब हम इस लेक्चर के अंदर आपका पढ़ने वाले हैं magnetostriction को। Next is magnetostriction, next is magnetostriction, ठीक है। तो magnetostriction आपका क्या होता है? देखो, magnetostriction का मतलब आपका ये हुआ कि अगर आपके जैसे हम मैग्नेटिक फील्ड आपकी अप्लाई करते हैं या फिर हम बोले एक्सटर्नल फील्ड जब आपकी अप्लाई करते हैं तो आपके डायमेंशन के अंदर कुछ चेंज आ जाता है। किसके डायमेंशन के अंदर? जो भी मटेरियल आपका वहां पे प्लेस्ड होता है उसकी डायमेंशन के अंदर आपका कुछ चेंज आ जाता है। तो उसी चेंज को हम क्या बोलते हैं आपका magnetostriction. और ये जो आपका चेंज आता है ये आपका किसकी वजह से आता है? Due to its inter atomic distance between molecules, ठीक है। तो यहां से हम इसको लिखेंगे when, when a ferromagnetic material, when a ferromagnetic, when a ferromagnetic material, जब भी कोई फेरोमैग्नेटिक मटेरियल आपका क्या किया जाता है, is magnetized. When a ferromagnetic material is magnetized, ठीक है, there is some change, there is some change, उसमें क्या आता है, कुछ चेंज आपका आ जाता है। There is some change in the dimension, in the dimension of this material, in the dimension of, in the dimension of this material, इस मटेरियल यानी कि फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की डायमेंशन के अंदर आपका क्या आ जाता है, चेंज आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पे ड्यू टू, ड्यू टू किसकी वजह से, due to inter atomic, due to inter atomic distance between, between किसके अंदर आपका, मॉलिक्यूल्स के अंदर। देखिए कैसे, तो यहाँ पे आपका एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को हम कंसीडर करते हैं। ये आपका मान लीजिए कोई फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है और आपने क्या किया, इस डायरेक्शन के अंदर आपने मैग्नेटाइजेशन प्रोवाइड किया है, ठीक है। यहाँ पे आपके डाइपोल्स हैं, डाइपोल्स का मतलब डोमेन्स है आपके। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, देखो इस तरीके से अगर आपके डाइपोल्स रहेंगे, so this is, these are like this, ठीक है। इस तरीके से अगर आपके डाइपोल्स रहेंगे तो क्या होगा, इनकी आपकी मूवमेंट होती है। जैसे मैंने अभी आपको इससे पहले बताया फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के अंदर जब भी हम उसको मैग्नेटाइज करेंगे तो वहां पे आपका क्या आएगा, वहां पे आपका जो ये डोमेन्स हैं आपके, इनके अंदर आपका चेंज आ जाता है, मूवमेंट आपकी होती है। तो ये अगर आपका मान लीजिए मूवमेंट कर रहा है ऐसे, ये भी आपका मूवमेंट कर रहा है, ये भी आपका मूवमेंट कर रहा है, this also moves, this also moves and this also moves. तो क्या होगा आपका, इसकी डायमेंशन के अंदर चेंज आ जाएगा। किसकी डायमेंशन के अंदर, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की। हो सकता है कि डायमेंशन आपकी कुछ बढ़ जाए, हो सकता है आपकी कुछ डायमेंशन क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए इस डायरेक्शन में, ठीक है। और हो सकता है कि आपकी डायमेंशन कुछ इस डायरेक्शन में भी इंक्रीज हो जाए, ठीक है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ये जो डायमेंशन है ये आपकी कम हो जाए, यानी कि यहां तक आपकी हो जाए, ठीक है, या फिर इसको बोलें ये आपका यहां तक हो जाए। तो जब ये आपका डायमेंशन के अंदर चेंज आता है, when external field is applied to a ferromagnetic material then the process is called magnetostriction. तब उसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, आपका magnetostriction आपका बोलते हैं। ये जब भी आप कंस्ट्रक्शन पढ़ोगे ट्रांसफार्मर वगैरह की तो आपको लिखा हुआ मिलेगा बुक्स के अंदर magnetostriction. तो magnetostriction का मतलब होता है when the dipoles are, uh, when the dipoles are moving there is some change in the dimension of ferromagnetic material, ठीक है। तो ये आपका होता है magnetostriction. अब देखो it is of two types, ये आपका दो तरीके से हो सकता है, जैसे मैंने अभी आपको बताया, एक तो आपका इस डायरेक्शन के अंदर आपका बढ़ सकता है या कम हो सकता है, या फिर आपका इस डायरेक्शन के अंदर बढ़ सकता है या फिर कम हो सकता है। इसी के हिसाब से आपके दो तरीके के आपके क्या होते हैं, magnetostriction होता है। वैसे थ्री टाइप्स के आपके होते हैं, पहले हम दो टाइप का देखते हैं, फिर आपका तीसरे टाइप का इन दोनों का कॉम्बिनेशन देखेंगे। तो पहला आपका देखिए, फर्स्ट आपका है लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल, ट्यूडनल magnetostriction, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल magnetostriction. लॉन्गिट्यूडनल का मतलब आपका क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल magnetostriction का मतलब आपका होता है कि कुछ आपका जिस डायरेक्शन में आपने मैग्नेटाइजेशन या एक्सटर्नल फील्ड आपका अप्लाई किया है, अगर उसी डायरेक्शन के अंदर आपकी डायमेंशन के अंदर कोई चेंज आया है, जैसे अगर आपने इस डायरेक्शन के अंदर मैग्नेटाइजेशन किया तो अगर यहां से ये हो सकता है बढ़ जाए, यहां से ये आपका बढ़ भी सकता है डेल्टा एल लेंथ से, या फिर ये आपका क्या हो सकता है डेल्टा एल लेंथ से कम हो सकता है, ठीक है। तो यानी कि अगर आपने मैग्नेटिक फील्ड जिस डायरेक्शन के अंदर अप्लाई की है उसी डायरेक्शन के अंदर अगर आपका कोई चेंज है तो उसको हम बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल magnetostriction. तो यहां से हम आपका लिखेंगे something, something happened, something happened, something का मतलब चेंज इन डायमेंशन, तो समथिंग का मतलब change in dimension, change in dimension, ठीक है, something change in dimension in the direction of, in the direction of किसकी डायरेक्शन में, in the direction of applied external field, ठीक है, in the direction of applied external field, इस तरीके से, ठीक है। तो इसको आपका बोलते हैं something in the direction of applied something या फिर चेंज इन डायमेंशन, डायमेंशन के अंदर आपका चेंज हो रहा है in the direction of applied external field, तब उसको बोलते हैं आपका कौन सा, लॉन्गिट्यूडनल magnetostriction, ठीक है। और यहां से अब ये कितना चेंज हुआ देखो, अगर डेल्टा, इसको हम लैम्डा से रिप्रेजेंट कर देते हैं, lambda it is equal to change in length with respect to length, ठीक है। तो टोटल लेंथ थी, इसके हिसाब से आपका कितना चेंज हुआ है। तो अगर आपका डेल्टा है पॉजिटिव, अगर ये वैल्यू आपकी आती है पॉजिटिव, तो इसको बोलते हैं आपका एक्सपेंशन, ठीक है। क्या बोलते हैं आपका एक्सपेंशन, एक्सपेंशन का मतलब बढ़ गया आपका, ठीक है, बढ़ गया। और अगर इसकी वैल्यू आपकी आती है क्या, नेगेटिव, तो इसको बोलते हैं आपका क्या, यहाँ पे आपका क्या हो गया भाई, कंप्रेशन आपका, ठीक है। दोनों आपका केस है, अगर आपका बढ़ गया है तो एक्स पॉजिटिव आएगा, और अगर आपका डिक्रीज हो गया है तो यहां पे आपका क्या आएगा, नेगेटिव वैल्यू आपकी आएगी, ठीक है। तो ये था आपका कौन सा magnetostriction, लॉन्गिट्यूडनल magnetostriction.
अब दूसरा जो आपका इसके अंदर आपका आता है, second is transverse magnetostriction, transverse magnetostriction, ठीक है, ट्रांसवर्स Magnetostriction. अब यहां से आपका देखो, अगर आपने इस डायरेक्शन के अंदर मैग्नेटिक फील्ड को अप्लाई किया और चेंज जो आपका हो रहा है वो यहां पे आपका आ रहा है, ठीक है, यानी कि परपेंडिकुलर, कुछ ना कुछ आपका परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हो रहा है अप्लाई मैग्नेटिक फील्ड के, ठीक है, तो उसको बोलते हैं आपका ट्रांसवर्स Magnetostriction. तो यहां से आपका लिखेंगे change in dimension, change in dimension, change in dimension, ठीक है, कहां पे change in dimension in perpendicular, in perpendicular, perpendicular, in perpendicular to applied external field, ठीक है, कहां पे आपका हो रहा है, अप्लाइड एक्सटर्नल फील्ड के परपेंडिकुलर में, तो इसको बोलते हैं आपका क्या, इसको आपका बोलेंगे ट्रांसवर्स Magnetostriction, ठीक है, यानी कि आपका नीचे की तरफ यहां पे ये जो आपका चेंज आपको नजर आ रहा है, ठीक है, इस चेंज को आपका बोलते हैं ट्रांसवर्स। आपने फील्ड तो इस डायरेक्शन में अप्लाई की, लेकिन डायमेंशन इस डायरेक्शन के अंदर चेंज हो रही है, तो इसको बोलेंगे आपका कौन सा, ट्रांसवर्स Magnetostriction. अब इसी के हिसाब से आपका एक ग्राफ देखते हैं। देखिए ये आपका मान लीजिए कोई ग्राफ है, ठीक है, यहाँ पे आपका एक्सप्रेशन और कंप्रेशन आपका देखते हैं। तो देखो एक आपका होता है, आपने सुना होगा निकल फेरस अलॉय, ये निकल फेरस अलॉय, ठीक है, ये निकल फेरस अलॉय है। इसके अंदर क्या होता है, एक्सपेंशन आपका होता है, इसके अंदर क्या होता है, एक्सपेंशन आपका होता है। फिर आपका आ, इसके अंदर देखो तीन मैंने आपको बताए थे, एक तो आपका होता है आयरन, एक आपका कोबाल्ट और एक आपका निकल। तो इन तीनों का कैसे आएगा, देखो आयरन का आपका कुछ इस तरीके से रहता है भाई, यानी कि आयरन के अंदर ये आयरन का है, आयरन के अंदर पहले आपका एक्सपेंशन होगा और फिर आपका नीचे की तरफ आ गया एंड then compression, और फिर आपका क्या होता है, कंप्रेशन आपका आता है, ठीक है, ये इस तरीके से आपका किसका रहेगा, आयरन का। फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट आपका मान लीजिए आपने लिया यहाँ पे निकल का, this is निकल, और ये आपका किसका होता है भाई, कोबाल्ट का। तो इन दोनों के अंदर आपका क्या होता है, कंप्रेशन, इन दोनों के अंदर आपका क्या होता है, कंप्रेशन, ठीक है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, ये ग्राफ आपको जो मैंने अभी आपको बताया है, ठीक है, तो ये आपका याद रखिएगा। ट्रांसवर्स Magnetostriction आपका क्या होता है, जो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हो रहा हो, और लॉन्गिट्यूडनल का मतलब जो सेम डायरेक्शन के अंदर आपका आ रहा हो, ठीक है। फिर एक आपका आता है इसके अंदर वॉल्यूम Magnetostriction, और ये आपका जो है ट्रांसफॉर्मर के अंदर बहुत यूजफुल है, ठीक है। तो नेक्स्ट आपका इसके अंदर आपका डिस्कस करेंगे वॉल्यूम Magnetostriction, जहां पे आपके इन दोनों का क्या होता है, कॉम्बिनेशन, ठीक है, दोनों का कॉम्बिनेशन लिया जाता है। यहां पर एक आपका ग्राफ के अंदर रहेगा, ये आपका ग्राफ किस किस के बीच में है, दिस इज बिटवीन लैम्डा और यहाँ पे आपकी मैग्नेटिक फील्ड है एच, और एक इसमें यहाँ पे आपका चेंज कर लीजिए, ये आपका क्या है, दिस इज कॉपर, ये आपका कॉपर के लिए, कॉपर का थोड़ा ज्यादा होता है, और यहाँ पे आपका निकल आएगा, ठीक है। इस तरीके से आपका ग्राफ बनता है। तो ये आपका हो गया ग्राफ के बारे में। अब मैंने आपको बताया था volume magnetostriction, so next is volume magnetostriction, ठीक है, वॉल्यूम Magnetostriction.
ये आपका किस किस की वजह से होता है, this is due to both, ये आपका दोनों की वजह से। वॉल्यूम आपका आ गया तो इसका मतलब आपका ट्रांसवर्स भी लेंगे और साथ में आपका लॉन्गिट्यूडनल magnetostriction भी लेंगे। तो यहां से आपका लिख सकते हैं magnetostriction, magnetostriction due to, due to both, दोनों की वजह से, due to both longitudinal as well as, as well as transverse, और किसकी वजह से आपका ट्रांसवर्स magnetostriction, दोनों की वजह से, ठीक है, दोनों की वजह से आपका, दोनों की वजह से आपका आ जाएगा, ठीक है। अब ये आपका हो गया, अ, मैग्नेट, वॉल्यूम magnetostriction. अब हम इसमें देखते हैं इन केस ऑफ ट्रांसफॉर्मर आपका क्या होता है, कैसे इसको पता चलता है in case of transformer, transformer के केस में, ठीक है। तो ट्रांसफॉर्मर के केस में आपका क्या रहेगा, देखो ट्रांसफॉर्मर के केस में कुछ ऐसा रहता है भाई, ये आपकी क्या होगी, से दिस इज योर फर्स्ट, ठीक है, ये आपकी पहली है, फिर उसके बाद ऊपर से आपकी दूसरी आपकी ये रहेगी, ठीक है, इस तरीके से आपका ट्रांसफॉर्मर रहेगा, इट इज लाइक दिस। फिर आपका ऐसे होता है, ये आपकी स्ट्रिप होती है पतली पतली सी, ठीक है, ये ट्रांसफॉर्मर के अंदर आपका डिस्कस करेंगे, तो यहाँ से आपका ये आपका हो गया भाई, ठीक है। अब यहाँ पे आपका क्या होता है, यहाँ पे आपकी रहती है भाई कोयल, ओ सॉरी, यहाँ पे आपकी क्या रहती है कॉइल, ये आपकी क्या हो गई है कॉइल आपकी, सिमिलरली हेयर, ठीक है, ये आपकी क्या हो गई है कॉइल आपकी आ गई। अब यहाँ पे आपका क्या रहेगा, देखो यहाँ पे आपका, जब हम इसके अंदर आपका एसी, आपका देते हैं, व्हेन एसी इज अप्लाइड, तो यहाँ से आप इसकी थ्योरी लिखेंगे, व्हेन एसी इज अप्लाइड, जब हम इसके अंदर एसी को अप्लाई करेंगे, AC is applied to transformer, to transformer, ये ट्रांसफॉर्मर है भाई आपका, जिसको आप लिखते हो ट्रांसफॉर्मर, इसके शॉर्ट फॉर्म मैंने आपको लिखा हुआ है और ये एक्सेप्टेबल भी है आई ट्रिपल ई रूल के हिसाब से, एक्समर आप लिख सकते हो इसको, ठीक है। इसका मतलब आपका क्या है, it represents transformer. When AC is applied to transformer, जब हम क्या अप्लाई करेंगे आपका ट्रांसफॉर्मर के अंदर आपका एसी अप्लाई करेंगे, तब आपका क्या आएगा, देखो when AC is applied to transformer, तब आपका आता है यहां से आ, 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 there is continuous, there is continuous, continuous changing, changing in, uh, external field, ठीक है। कंटिन्यूअस चेंजिंग का मतलब आपका क्या होगा, एक बार पॉजिटिव आपकी आएगी, एक बार इस डायरेक्शन में आएगी और एक बार अपोजिट डायरेक्शन में आपकी क्या होगी, एक्सटर्नल फील्ड आपकी आ जाएगी, ठीक है। तो जब आपका एसी अप्लाई करेंगे तब आपका ऐसा होता है, यानी कि जब आपने साइनोसॉइडल सिग्नल इस तरीके से अप्लाई किया तो इसको हम बोल सकते हैं एच एक्सटर्नल, ये आपका किसका सिग्नल है, एच एक्सटर्नल का सिग्नल है। तो एक बार पॉजिटिव रहेगा और एक बार आपका क्या रहेगा, नेगेटिव। तो when positive field, when, when positive supply, positive supply is applied, is applied, तब आपका क्या होगा, देयर इज, या तो यहाँ पे कंप्रेशन होगा या फिर यहाँ पे एक्सपेंशन होगा। There is compression, there is compression और एक्सपेंशन, यहाँ पे या तो कंप्रेशन होगा या फिर आपका क्या होगा, एक्सपेंशन, ठीक है, इन द कोर, किसके अंदर आपका, कोर के अंदर, क्योंकि कोर आपकी क्या है, फेरोमैग्नेटिक है, ठीक है। और when negative supply is applied तब भी आपका क्या होगा, देयर इज कंप्रेशन या एक्सपेंशन, तब भी आपका क्या होगा, कंप्रेशन या फिर एक्सपेंशन आपका होगा। कहां पे होगा, कोर के अंदर। कैसे आएगा, देखो ये तो आपकी सिंपल कोर है, अब इसके बाद में जब आपकी एक्सपेंड हो जाएगी तो ऐसा हो सकता है, देखो यहां से आपकी कुछ ऐसी हो जाए, यहां से आपकी मान लीजिए एक्सपेंड कर गई है, सिमिलरली यहां से आपकी एक्सपेंड कर गई, इट इज लाइक दिस। तो क्या होगा आपका, ये देखो ये आपस में क्या होगी, टचिंग आपकी हो गई है, ठीक है। तो जैसे ही आपकी साइकिल इसके अंदर से पास करेगी तो इसके बीच में जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं वो भी आपके मैग्नेटाइज हो जाएंगे, और मैग्नेटाइज होने के बाद में वो यहाँ पे आपका क्या प्रोड्यूस करेंगे, वाइब्रेशन आपका प्रोड्यूस करेंगे। और वाइब्रेशन प्रोड्यूस करने की वजह से यहाँ पे आपका क्या होगा, एक साउंड, एक नॉइस आपकी क्रिएट होगी, और उस नॉइस को हम बोलते हैं हमिंग नॉइस, ठीक है। तो यहां से आपका लिखेंगे when, when external field is applied, when external field is applied, जब एक्सटर्नल फील्ड को अप्लाई करेंगे, when external field is applied, uh, the core gets magnetized, core gets magnetized as well as, एक तो कोर आपकी मैग्नेटाइज होगी और साथ में आपका क्या होगा, as well as the air particles, as well as the air particles, air particles inside, inside ferromagnetic core, किसके अंदर है आपके फेरोमैग्नेटिक कोर के अंदर जो आपके एयर पार्टिकल्स हैं, यानी कि जो बीच में आपका गैप है इसके बीच में जो आपके एयर पार्टिकल्स हैं यहाँ पे, ये भी आपके क्या हो जाएंगे भाई, ये भी आपके साथ साथ मैग्नेटाइज हो जाएंगे। Uh, as well as the air particle inside ferromagnetic core also gets magnetize, ये भी आपके क्या हो जाएंगे, ऑल्सो गेट्स मैग्नेटाइज, ये भी आपके मैग्नेटाइज हो जाएंगे, ठीक है, ऑल्सो गेट्स मैग्नेटाइज्ड। और इनके मैग्नेटाइजेशन होने की वजह से, uh, there is vibration in the air particles and there is, and there is vibration in the air particles. और यहां पे आपके क्या होगी, vibration, vibration in air particles, air particles and they produce, and they produced a, they produce, और ये क्या प्रोड्यूस करेंगे, they produced a noise, a noise called humming. इस नॉइस को आपका क्या बोलते हैं, कॉल्ड हमिंग नॉइस, ठीक है। इस नॉइस को आपका क्या बोलते हैं, हमिंग नॉइस। तो जब आप ट्रांसफार्मर के पास से आप जाते हो तो आपको लगा होगा कि वहां से आपके एक इरिटेटिंग साउंड सी प्रोड्यूस होती है, उसी साउंड को हम क्या बोलते हैं, हमिंग नॉइस आपका बोलते हैं, ठीक है। और इस नॉइस को रिड्यूस कैसे किया जाता है, इस नॉइस को कैसे रिड्यूस किया जाएगा, अगर हम वाइंडिंग को प्रॉपरली स्टैक कर दें, स्टैक का मतलब अच्छे से बांध दें उसको, जैसे ये आपकी क्या थी, कोर थी, अब अगर हम इसको अच्छे से बांध दें तो क्या होगा, आपका जो वाइब्रेशन आपका होगा वो कम हो जाएगा। और वाइब्रेशन कम आ, कम कैसे होगा, अब देखो जो पहले आपका air particles, loose air particles थे, लूज का मतलब पहले आपके लूज थे और लूज आप पे क्या कर रहे थे, आसानी से आपके टकरा रहे थे उससे, ठीक है। अब जब हम उसको अच्छे से बांध देंगे तो क्या होगा, वाइब्रेशन तो आपका जाएगा, लेकिन अब जो वाइब्रेशन आपका जाएगा वो पूरी कोर के अंदर आपका जाएगा, ठीक है, जिससे आपकी जो नॉइस है वो आपकी क्या हो जाएगी, कुछ हद तक रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। तो यहां से हम इसमें लिख सकते हैं to reduce this noise, to reduce this noise, to reduce this noise, to reduce this noise. इस नॉइस को कैसे रिड्यूस किया जाए, नॉइस को रिड्यूस, नॉइस का प्रोडक्शन किसकी वजह से हो रहा है, वाइब्रेशन की वजह से, आपका वाइब्रेशन इन एयर पार्टिकल्स की वजह से, ठीक है। तो इन एयर पार्टिकल्स को आपका क्या कर दिया जाए, बिल्कुल कम गैप दिया जाए, ठीक है। To reduce this noise core will be will be properly stacked, core will be properly stacked, ठीक है। अच्छे से इसको क्या कर, कर दिया जाता है, स्टैक। स्टैक का मतलब बांध दिया जाता है, ठीक है। तो स्टैकिंग फैक्टर एक आपका होता है जो आपका ट्रांसफार्मर के अंदर आप पढ़ते हो, तो यहां से स्टैकिंग फैक्टर जो आपका होता है properly winding, properly stacked winding का जो आपका रहेगा वो तो आपका वन होता है, ठीक है। Stacking factor it is equal to 0.5 to 0.95, इतने तक हम इसको ले सकते हैं। और अगर आपका प्रॉपरली स्टैक्ड है, for properly stacked, for properly stacked, properly stacked के लिए आपका क्या हो जाएगा, this is equal to one. Properly stack का मतलब आपका क्या हुआ, आपने अच्छे से बांधा हुआ है, यहां पे जो आपका एयर गैप है वो आपका क्या हो गया, इट इज लाइक दिस, ये आपने इस तरीके से बांध दिया, आपको पता ही नहीं चल रहा है कि यहाँ पे आपका कहाँ पे आ, कहाँ पे आपके एयर पार्टिकल्स हैं, ठीक है। तो एयर पार्टिकल्स अगर आपके कम हो जाएंगे, यानी कि अगर आपने इसको प्रॉपरली स्टैक कर दिया अच्छे से, तब आपका क्या होगा यहाँ से, तब आपका यहाँ से इट इज लाइक दिस, ये आपका इस तरीके से है भाई, आपने इसको अच्छे से बांध दिया है, तो बांधने के बाद में आपके एयर पार्टिकल्स कम और आपकी नॉइस भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। So to reduce the noise, noise को रिड्यूस करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से स्टेक कर देंगे, ठीक है। So this is the magnetostriction. और इसका देखो कई बार ऐसे पूछ लिया जाता है कि इसका जो कन्वर्स होता है, इसका जो रिवर्सिबल प्रोसेस है वो बताइए आपका क्या होता है। तो इसका रिवर्सिबल प्रोसेस भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसका नाम हमेशा याद रखिएगा, मैं आपको नाम बता देता हूं, that is called Vellari effect. इसको बोलते हैं आपका Vellari Effect, ठीक है भाई। ये आपका क्या होता है, Vellari Effect आपका होता है, यानी कि converse of magnetostriction is called Vellari Vellari effect, ठीक है, ये आपका बोलते हैं। अब जो मैंने आपको बताया यहाँ पे, जैसे मैंने अभी आपसे डिस्कस किए बहुत सारे मटेरियल, ऐसे ही सेम आपके जो मटेरियल आपके होते हैं वो आपके इलेक्ट्रिक मटेरियल्स भी होते हैं। ये तो मैग्नेटिक मटेरियल्स हैं, वहां पे आपके इलेक्ट्रिक मटेरियल्स भी होते हैं। तो कई बार आपका रिलेशन पूछ लिया जाता है कि क्या रिलेशन होगा। तो जैसे मैंने आपको बताया, सबसे पहले डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल, डायमैग्नेटिक की जगह डाइइलेक्ट्रिक आपका आ जाएगा, फिर पैरामैग्नेटिक की जगह पैरा इलेक्ट्रिक आपका आ जाएगा, फेरोमैग्नेटिक की जगह फेरा इलेक्ट्रिक, फेरो इलेक्ट्रिक आपका आ जाएगा, एंटी फेरोमैग्नेटिक की जगह आपका एंटी फेरो इलेक्ट्रिक और लास्ट में आपका फेरी इलेक्ट्रिक, ठीक है। इस तरीके से आपके क्या हो जाते हैं, ये मटेरियल आपके सेम इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज भी आपके मेंटेन करते हैं। तो सवाल आता है कि क्या आपकी जो प्रॉपर्टी है, जैसे मैंने अभी आपको बताया magnetostriction, क्या ऐसे ही आपका इलेक्ट्रोस्ट्रिक्शन भी होता है? तो इसका जवाब होगा यस। इसका क्या होता है जवाब? यस, यस। जैसे आपका magnetostriction है वैसे ही आपका क्या रहेगा, इलेक्ट्रोस्ट्रिक्शन भी रहेगा, ठीक है। और उसके अंदर आपका जो magnetostriction है उसका जो रिवर्स मैंने आपको बताया that is Vellari effect. ऐसे ही इसका जो रिवर्स होता है, इलेक्ट्रोस्ट्रिक्शन का जो रिवर्स होता है उसको हम बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्ट्रिक्शन का जो रिवर्स आपका होगा, इलेक्ट्रोस्ट्रिक्शन का जो रिवर्स आपका होगा, reversible process, it is called piezo electric effect. इसको क्या बोलते हैं आपका? पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ठीक है। इसको बोलते हैं आपका पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ठीक है। अब देखो इसमें ये आपका कई बार जैसे डायरेक्ट आपका रिलेशन पूछ लिया जाता है कि जैसे आपका magnetostriction है उसके अंदर आपका क्या होता है, Vellari effect, ऐसे ही आप मुझे बताइए कि इलेक्ट्रोस्ट्रिक्शन के अंदर आपका कौन सा इफेक्ट होगा, तो आप जवाब दे सकते हो that is called piezo electric effect. और इसी के बेस्ड पे आपका एक, अ, ट्रांसड्यूसर भी है, पीजो इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर, ठीक है, जो हम डिस्कस करेंगे आपका मेजरमेंट के अंदर। तो यहां से आपको, अ, ये मैंने आपको बताया किसके रिगार्डिंग, आपका magnetostriction के रिगार्डिंग, ठीक है। अब हम इसके अंदर आपका डिस्कस करेंगे soft and hard magnetic material, और उससे पहले थोड़ा Vellari effect को देख लेते हैं। सो Vellari effect, Vellari effect, तो Vellari effect आपका क्या होता है ये मैंने आपको बताया, it is the converse of, it is the converse of magnetostriction. ये आपका किसका कन्वर्स होता है, it is the converse of magnetostriction, ठीक है। और यहां पे आपका क्या होता है, <clears throat> the change in, uh, uh, in, uh, the change in property of a material when, uh, external force यानी कि आपका mechanical force is applied. There is, इसको हम लिखेंगे there is change in, change in, इसके अंदर आपका क्या होता है, change in, uh, magnetic properties, magnetic properties, magnetic properties का मतलब आपका क्या हो गया, एक तो आपका काई और एक आपका म्यू आर, ठीक है, रिलेटिव परमेबिलिटी, और दूसरा ससेप्टिबिलिटी के अंदर आपका क्या आता है, चेंज आता है। When, when there is change in magnetic property, when there is change in, when there is change in dimension, जब आपका क्या होगा, जब चेंज होंगे आपकी क्या डायमेंशन, जब when there is change in dimension on applying, on applying mechanical force, कब आपका, जब हम मैकेनिकल फोर्स इसके अंदर आपका क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे, तब आपका जो चेंज आता है मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज के अंदर, ठीक है, उसको आपका बोलते हैं आपका क्या, Vellari effect. तो देखो यहां से आपका, अगर मान लीजिए यहां पे म्यू आर है, अगर किसी मटेरियल का म्यू आर है तो अगर इसको हम एक्सपेंड कर दें, अगर हम इसको क्या कर दें, एक्सपेंड कर दें या फिर इसको हम कंप्रेस कर दें, ठीक है, यानी कि आपने इसको ऐसे बढ़ा दिया मैकेनिकली और इसको आपने क्या कर दिया, इस तरीके से आपने फोर्स अप्लाई कर दी। तो यहां से हम इसको लिखेंगे फॉर निकल फेरस अलॉय। हमने जैसे आपका देखा था प्रॉपर्टी के अंदर ग्राफ से आपका for nickel ferrous alloy, nickel ferrous alloy का मतलब आपका क्या हुआ, if delta it is positive, delta positive का मतलब डेल्टा एल भी आपका पॉजिटिव होगा और डेल्टा एल जब आपका पॉजिटिव होगा तो यहां पे आपका क्या होगा, एक्सपेंशन, एक्सपेंशन। और एक्सपेंशन जब आपका आएगा तो मान लीजिए आपका म्यू आर क्या हो गया, म्यू आर इंक्रीजेस, ठीक है, म्यू आर आपका क्या हो गया, बढ़ गया आपका। और अगर आपने कर दिया डेल्टा को नेगेटिव, डेल्टा नेगेटिव का मतलब अगर आपकी जो चेंज इन लेंथ है वो आपकी नेगेटिव है, चेंज इन लेंथ नेगेटिव का मतलब आपका क्या होगा, कंप्रेशन। और कंप्रेशन जब आपका होगा यानी कि ये जब आपका आएगा तो म्यू आर की वैल्यू हम यहाँ पे कहेंगे आपका क्या हो गई है, डिक्रीज हो गई है। तो इसका मतलब the change in magnetic property, यानी कि म्यू आर और जो आपका काई है यानी कि ससेप्टेबिलिटी है, इसके अंदर अगर आपका कोई चेंज आता है, कब, जब हम किसी भी मटेरियल को मैकेनिकली आपका क्या करते हैं, आपका कंप्रेस या फिर एक्सपेंड करते हैं तब आपका, ठीक है, तो उस इफेक्ट को आपका बोलते हैं, कौन सा इफेक्ट होगा, Vellari effect, ठीक है। और वहां पे आपका क्या था, magnetostriction के अंदर जब आपने एक्सटर्नल फील्ड आपकी अप्लाई की तब जो आपका डायमेंशन के अंदर चेंज आता है उसको आपका बोलते हैं magnetostriction, ठीक है। और ये मैकेनिकल फोर्स से है आपका, तो इसको बोलते हैं आपका Vellari effect. और सेम मैंने आपको बताया पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और आपका इलेक्ट्रोस्ट्रिक्शन के बारे में, ठीक है। अब हम इसके बाद में इस लेक्चर के अंदर शायद इतना ही करेंगे आपका, और नेक्स्ट जो आपका लेक्चर आएगा उसके अंदर आपका सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वहां से आपका डायरेक्ट आपके क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी कि डायरेक्ट आपके कन्वेंशनल के अंदर भी आ सकता है और ऑब्जेक्टिव भी तो आपका बनता ही वहां से, that is hard magnetic material and soft magnetic material. Thank you.